नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको previous year paper का डिस्कशन मिल जाता है, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। दोस्तों, आज हम यहाँ पर question paper जो डिस्कस करेंगे वो है DDA, that is a Delhi Development Authority में एग्जाम हुआ था असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर स्टेज टू का, कब? 28 सितंबर 2024 को शिफ्ट फर्स्ट में। इसमें General Awareness के जितने भी प्रश्न पूछे गए थे सभी को हम एक एक करके डिस्कस कर लेंगे। बस आपको क्या करना है, ध्यान से देखना है और अपना नोट्स भी साथ में बनाते चलना है। और देखिए, पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया होगा। और आपके पास भी किसी एग्जाम का question paper है तो gkaffairs25@gmail.com पर भेज सकते हैं, ताकि उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस कर सकें। तो देखिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि कोलकाता के प्रसिद्ध विक्टोरिया मेमोरियल का वास्तुकार कौन था? जी हाँ, कोलकाता में है, क्या है तो विक्टोरिया मेमोरियल है। तो सबसे पहले आपको ध्यान रख लेना है कि इसको कब बनाया गया था। जी हाँ, तो 1906 से लेके 1921 के बीच में बनाया गया था। और इसको बनवाने वाला कौन था? तो वो था लॉर्ड कर्जन। जी हाँ, उस समय भारत के वायसराय लॉर्ड कर्जन था। तो इस तरह से लॉर्ड कर्जन ने इसको बनवाया था। और इसके जो जो वास्तुकार थे वो विलियम इमर्सन थे। तो करेक्ट उत्तर इसका ए सही होगा, इसका ध्यान रखिएगा, करेक्ट उत्तर इसका ए सही होगा। और देखिए, जो ऑप्शन डी में है ये भी कहीं कहीं दिया रहता है, लेकिन ये जो प्रमुख वास्तुकार था विलियम इमर्सन, इसको ध्यान रखिएगा। तो और ये डेडिकेटेड था किसको? तो यहाँ पर क्वीन विक्टोरिया को डेडिकेटेड था। जी हाँ, क्वीन विक्टोरिया को डेडिकेटेड ये प्रसिद्ध विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ है? तो कोलकाता में है। तो इस तरह से इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पहली जो है जनसंख्या जनगणना कब आयोजित किया गया था? जी हाँ, पहली जनसंख्या जनगणना 1872 में हुआ था। तो यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि लॉर्ड मायो के समय में हुआ था। जी हाँ, लॉर्ड मेयो के समय में हुआ था, ये जो है ध्यान रखिएगा। उस समय भारत के जो यहाँ पर वाइसराय था लॉर्ड मेयो था, तो उसके समय में हुआ था। और ये जो है सिंक्रोनाइज नहीं था, यानी कि ये लगातार वाला नहीं था। तो जो पहला जो है सिंक्रोनाइज्ड सेंसस जो है अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में शुरू हुआ था, इसको भी ध्यान रखिएगा। यानी कि first synchronise census of India conducted in 1881 during the period of Lord जो है रिपन। तो लॉर्ड रिपन के समय में जो है इसको ध्यान रखिएगा। तो अठारह सौ इक्यासी में, वैसे पहली जनसंख्या जनगणना अठारह सौ बहत्तर में हुआ था। तो करेक्ट उत्तर इसका ए सही हो जाएगा, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस हिंदू ग्रंथ में गायत्री मंत्र शामिल है? तो गायत्री मंत्र जो यहाँ पर शामिल है इसको ध्यान रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो किस हिंदू ग्रंथ में पूछा गया है? तो यह है ऋग्वेद में। जी हाँ, ऋग्वेद के यहाँ पर टोटल दस मंडल है। जी हाँ, टोटल दस मंडल है। तो इस दस मंडल में जो है तीसरे मंडल में, जी हाँ तीसरे मंडल में यहाँ पर जो है ध्यान रखिएगा, तीसरे मंडल में यहाँ पर गायत्री मंत्र का उल्लेख है, तो ध्यान रखिएगा। और सूर्य देवता जो है सावित्री को समर्पित है, इसको भी ध्यान रखिएगा। तो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है। टोटल अगर वेद हम बात करते हैं तो चार वेद है। जी हाँ, चार वेद है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो इस तरह से ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद जो है स्थानांतरित किया था? जी हाँ, दिल्ली से दौलताबाद। तो दिल्ली से दौलताबाद, इसको ध्यान रख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मोहम्मद बिन तुगलक इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो करेक्ट उत्तर इसका मोहम्मद बिन तुगलक इसका सही उत्तर हो जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यानी कि पहले राजधानी जो है यहाँ पर कहाँ थी? तो दिल्ली थी। दिल्ली से कहाँ? तो दौलताबाद स्थानांतरित कर दिया मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और देखिए कब जो है स्थानांतरित किया था? तो 1327 में। जी हाँ, 1327 ईस्वी में स्थानांतरित किया था। और दौलताबाद पूछे कि कहाँ पर है, तो अभी जो है दौलताबाद महाराष्ट्र में है। तो और इसको दौलताबाद को पहले देवगिरी के नाम से जानते थे। जी हाँ, देवगिरी के नाम से पहले दौलताबाद को जानते थे और अभी जो है महाराष्ट्र में स्थित है। और 1327 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से अपनी राजधानी दौलताबाद स्थानांतरित कर लिया था। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वित्तीय बाजारों की देखरेख और विनियमन के लिए उन्नीस सौ बानवे में भारत में किस संस्था की स्थापना की गई थी? तो देखिए भारत में जो स्थापना की गई थी वो की गई थी सेबी की। जी हाँ, सेबी की स्थापना यहाँ पर की गई थी। तो देखिए ये थोड़ा सा आपको इसको ध्यान रख लेना है कि सेबी, सेबी देखिए इसको बोलते हैं शॉर्ट में, और इसका पूरा नाम है securities and exchange board of India, जिसको हिंदी में बोलते हैं भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। तो इसकी स्थापना की गई थी, तो करेक्ट उत्तर इसका बी होगा। लेकिन इसकी स्थापना जो है 1988 ईस्वी में की गई थी। जी हाँ, 1988 में की गई थी। उन्नीस सौ बानवे में इसके लिए एक्ट लाया गया। जी हाँ, सेबी एक्ट, सेबी एक्ट लाया गया था उन्नीस सौ बानवे में। तो इस तरह से इसकी स्थापना तो 1988 में हुई थी, लेकिन एक्ट उन्नीस सौ बानवे में लाया गया था। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो मुंबई में है। जी हाँ, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, इसको ध्यान रखिएगा। फर्स्ट इसके चेयरमैन जो बने हैं, जो वीमेन बने हैं, वो माधवी पुरी बुच बने हैं। तो इस तरह से ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए ऑप्शन ए में है बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण I R D A. तो इसको जो है ध्यान रखिएगा, इसके लिए एक्ट लाया गया 1999 में। जी हाँ, 1999 में एक्ट लाया गया I R D A act उन्नीस सौ निन्यानवे में। और इसका हेडक्वार्टर कई बार पूछा गया है, तो हैदराबाद में इसका हेडक्वार्टर है। जी हाँ, हैदराबाद में I R D A I का हेडक्वार्टर है, इसको ध्यान रख लीजिएगा। उसका देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो यंग हिल्टन आयोग की सिफारिश के आधार पे आरबीआई एक्ट लाया गया 1934 का। जी हाँ, 1934 का एक्ट लाया गया और इसकी स्थापना हुई 1 अप्रैल 1935 को, एक अप्रैल 1935 को स्थापना हुई। और जो है ध्यान रखिएगा, पहले इसकी जो राजधानी, सॉरी यहाँ पर हेडक्वार्टर था वो था कहाँ, तो कोलकाता में। और उन्नीस सौ सैंतीस में इसकी जो है हेडक्वार्टर मुंबई शिफ्ट कर दी गई और इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो ध्यान रखिएगा। और देखिए उसके बाद है डी में National Bank for Agriculture and Rural Development. तो शिवरमन समिति के आधार पर 12 जुलाई, ध्यान रखिएगा 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को इसकी स्थापना की गई थी। तो शिवरमन समिति के आधार पर की गई थी। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। तो इतने सारे फैक्ट मैंने बताए हैं। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फरवरी 2024 में नई दिल्ली में National Sports Club of India ने Sports Journalist Federation of India और दिल्ली स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो जी हाँ, तो किसको जो है सम्मानित किया गया? तो पीटी उषा जी को सम्मानित किया गया, क्योंकि ये अभी जो है ध्यान रखिएगा कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के जो है ये जो है हेड भी हैं। तो फर्स्ट वीमेन है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन को लीड करने वाले। तो पीटी उषा को जो है अवार्ड मिला है किसके द्वारा? तो दिल्ली में National Sports Club of India में स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट फेडरेशन और दिल्ली स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन द्वारा life time achievement award PT Usha को दिया गया था। तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फिलीपींस के क्यूजोन शहर की मेयर जोसेफिना बेलमोंटे को यूएनईपी के 2023 चैंपियंस ऑफ the earth पुरस्कारों की किस श्रेणी में सम्मानित किया गया है? तो सबसे पहले ध्यान रख लेना कहाँ की है, तो फिलीपींस के हैं। तो क्यूजन शहर की मेयर हैं, फिलीपींस के क्यूजन शहर की मेयर हैं जोसेफिना बेलमोंटे। तो इनको यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का जो चैंपियंस ऑफ द अर्थ पुरस्कार है उसमें पॉलिसी लीडरशिप, तो ध्यान रखिएगा policy leadership that is a नीति नेतृत्व के क्षेत्र में इनको अवार्ड मिला है, तो ध्यान रख लीजिएगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगस्त 2024 में जो है वनस्पति विज्ञान शिक्षकों ने महाराष्ट्र के भंडारा जिले में, अब देखिए महाराष्ट्र के भंडारा जिले में स्थित अंबागढ़ जंगल में क्लिस्टेंथस दीक्षा भूमियाना नामक एक नई पौधे की प्रजाति खोज की है। तो कितने जो है खोजे हैं? तो यहाँ पर तीन जो है प्रजाति है। अगस्त 2024 में तीन वनस्पति विज्ञान शिक्षकों ने, यानी कि वनस्पति विज्ञान के तीन शिक्षकों ने मिलकर महाराष्ट्र के भंडारा जिले में स्थित अंबागढ़ जंगल में क्लीस्टे क्लिस्टेंथस दीक्षा भूमियाना नामक नई जो है पौधे की खोज की है। तो तीन इसका सही उत्तर होगा, करेक्ट उत्तर इसका थ्री हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय साम्राज्य ने एक प्रमुख राजनीतिक नवाचार अमारा नायक प्रणाली, तो देखिए ये प्रणाली आपको जरूर ध्यान रख लेना है। क्या है? अमारा नायक सिस्टम। तो इसको जो है शुरुआत किसने की, जो कि एक क्या है तो पॉलिटिकल इनोवेशन है, तो इसको विजयनगर साम्राज्य ने शुरू किया था। तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही होगा, इसको जरूर ध्यान रख लीजिएगा। और देखिए विजयनगर को जो शुरू करने वाले थे हरिहर और बुक्का। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की, तो हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने मिलकर किया था। तो इस तरह से इसको जरूर ध्यान रख लीजिएगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि किसको छोड़कर भारत के सकल घरेलू उत्पाद, अब देखिए जीडीपी, जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की गणना करने के लिए सभी उपायों का उपयोग किया जाता है, जिसमें से एक नहीं है। तो देखिए जीडीपी को कैलकुलेट करने का चार मेथड है। तो सबसे पहला ध्यान रख लीजिएगा इनकम, दूसरा एक्सपेंडिचर, तीसरा वैल्यू एडेड और चौथा प्रोडक्शन अप्रोच। तो देखिए इनकम अप्रोच होता है, एक्सपेंडिचर अप्रोच होता है और प्रोडक्शन अप्रोच होता है और चौथा है वैल्यू एडेड। तो यहाँ पर ट्रेड अप्रोच नहीं है, तो करेक्ट उत्तर इसका सी सही होगा, यानी कि व्यापार दृष्टिकोण नहीं होता है। और तो इस तरह से इसमें एक और ऐड कर लीजिए वैल्यू एडेड। तो वैल्यू एडेड जो है अप्रोच को यहाँ कुल मिलाकर चार है। और जीडीपी क्या है, किसी देश की बाउंड्री के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तुओं का मूल्य जो होता है जीडीपी होता है। तो इस तरह से इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में देश में सबसे अधिक ईसाई जो है आबादी है। तो सबसे अधिक ईसाई आबादी, that is a Christian population जो है किस जो है राज्य में सबसे ज़्यादा है, तो केरल इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए केरल में क्या है कि जितने भी जो है ईसाई जो है आबादी है भारत में, उसका जो है बाईस प्रतिशत, बाईस प्रतिशत आबादी जो है इसका जो है ध्यान रख लीजिएगा। अब देखिए इसमें जो ईसाई पॉपुलेशन जो है कहाँ पर सबसे ज़्यादा है, तो केरल इसका सही उत्तर होगा। जी हाँ, केरल इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसको जरूर ध्यान रख लेना है। और देखिए केरल में क्या है कि भारत के जितने भी ईसाई पॉपुलेशन है उसका 22% आबादी जो है कहाँ निवास करती है, तो केरल में। तो केरल इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसको जरूर ध्यान रख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित्र की रचना किसने की। जी हाँ, बुद्ध चरित्र की रचना जो है किस किसने की, और ये बुद्ध की जीवनी है, तो बुद्ध की जीवनी है, तो देखिए ये ध्यान रखिएगा अश्वघोष इसका सही उत्तर होगा। जी हाँ, बुद्ध चरित्र की रचना किसने की, तो अश्वघोष ने की। और अश्वघोष के बारे में पूछा जाए तो एक कनिष्क के दरबार में कवि थे। जी हाँ, कनिष्क के दरबार में जो है कवि थे अश्वघोष, और इन्होंने बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित्र की रचना की। तो इस तरह से इसको जरूर ध्यान रख लीजिएगा। तो करेक्ट उत्तर इसका सी अश्वघोष इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसको जो है शॉर्ट में बोलते हैं इसरो, इंग्लिश में बोलते हैं इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और इसके दसवें जो है ध्यान रखिएगा चेयरमैन है एस सोमनाथ। जी हाँ, एस सोमनाथ इनके दसवें चेयरमैन हैं, इसको ध्यान रख लीजिएगा। अब देखिए इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो पंद्रह अगस्त, जी हाँ पंद्रह अगस्त 1969 को हुआ था, तो ध्यान रख लीजिएगा। अब देखिए ये कौन सी स्थापना जो है वर्ष अपना मना रहा है, तो इसको जो है काउंट कर लीजिए। तो पचपनवीं जो है यहाँ पर ध्यान रख लीजिएगा, फिफ्टी फिफ्थ जो है स्थापना दिवस जो है पंद्रह अगस्त 2024 को अपना मनाया है, तो ध्यान रख लीजिएगा। और इसका हेडक्वार्टर पूछा जाए इसरो का तो बेंगलुरु में है, तो बेंगलुरु में इसका जो है हेडक्वार्टर है, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब उन्नीस सौ इक्यानवे की नई आर्थिक नीति आई थी तो देश की अर्थव्यवस्था में सुधार हुए थे, तब भारत के वित्त मंत्री। अब देखिए कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुके हैं कि भारत के उस समय जो है वित्त मंत्री कौन थे। तो देखिए वित्त मंत्री की अगर हम बात करते हैं तो ध्यान रख लीजिएगा कि उस समय वित्त मंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। जी हाँ, डॉक्टर मनमोहन सिंह उस समय वित्त मंत्री थे, यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया थे जो है मनमोहन सिंह। अब देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे की, तो इसके लिए भारत पहले जो है भारत की अर्थव्यवस्था कैसी थी, बंद थी। उसके बाद जो है एलपीजी रिफॉर्म लाया गया। जी हाँ, एलपीजी रिफॉर्म इसको बोलते हैं, यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। तो तीन तरह के यहाँ पर रिफॉर्म लाए गए थे उन्नीस सौ इक्यानवे में, यानी कि भारत की अर्थव्यवस्था को जो है ओपन कर दिया गया। तो उस समय वित्त मंत्री तो ये थे, लेकिन अगर पूछा जाए कि भारत के उस समय प्राइम मिनिस्टर कौन थे, तो पीएम थे उस समय पीवी नरसिम्हा राव। पीवी नरसिम्हा राव थे, इसको ध्यान रखिएगा। अब ये भारत के नौवें प्राइम मिनिस्टर थे। जी हाँ, नौवें प्राइम मिनिस्टर थे उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ छियानवे तक। तो इस तरह से थोड़ा सा जरूर ध्यान रख लीजिएगा। और इसलिए इनको पीवी नरसिम्हा राव को एक उपनाम दिया गया है, father of Indian economic reform. Father of Indian economic reform बोला गया है। तो करेक्ट उत्तर इसका डी हो ए, ए हो जाएगा, डॉक्टर मनमोहन सिंह इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कच्छ का महान रण जो है किस भारतीय राज्य में स्थित है। तो देखिए इस तरह से जो है भारत का अगर हम मैप बनाते हैं तो ये जो है आपको कच्छ, यानी कि ये वाला पोर्शन जो गुजरात का है वो है कच्छ का रण, यानी कि रण, ग्रेट रण ऑफ कच्छ है। तो यहाँ पर गुजरात इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो करेक्ट उत्तर इसका जो है ध्यान रख लीजिएगा कि गुजरात में जो है कच्छ का रण स्थित है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश से होकर नहीं बहती है। अब देखिए भारत का अगर नदियों का जो है आप मानचित्र देखते हैं तो देखिए सिंधु नदी, जो सिंधु नदी सिस्टम इस तरह से है, तो इसके जो है पांच जो है सिंधु, उसके बाद झे-, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज। तो सिंधु, उसके बाद देखिए रावी जो है सिंधु, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज। तो देखिए चेनाब भी हिमाचल प्रदेश होकर बहती है, यमुना भी बहती है, रावी भी बहती है। कृष्णा जो है यहाँ पर प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं, तो इसका करेक्ट उत्तर होगा ये कृष्णा, इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा ये, जो कि हिमाचल प्रदेश से होकर नहीं बहती है, तो कृष्णा इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगस्त 2024 में नई की गई जो शुरुआत की गई थी यूपीएस। जी हाँ, अगस्त 2024 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो है एक स्कीम लाया गया एनपीएस, न्यू पेंशन स्कीम के जगह यूपीएस को इम्प्लीमेंट करने के लिए। अभी देखिए ये एक अप्रैल 2025 से इम्प्लीमेंट होगा यूपीएस, और ये ऑप्शनल होगा कि या तो एनपीएस ले सकते हैं या फिर इसको ले सकते हैं। तो देखिए यूपीएस क्या है, इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो इसको ध्यान रखिएगा, यूनिफाइड पेंशन स्कीम। जी हाँ, यूनिफाइड पेंशन स्कीम है और इसको अगस्त 2024 में लाया गया। तो पहला राज्य जो है कौन बना है जो कि इसको इम्प्लीमेंट कर दिया है, यानी कि इंट्रोड्यूस कर लिया है, तो महाराष्ट्र इसका सही उत्तर होगा। यानी कि देश का महाराष्ट्र ऐसा पहला राज्य हो गया है जो कि यूपीएस को जो है लागू किया है। तो इस तरह से ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में जमींदारी प्रथा का उन्मूलन निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा शुरू किया गया था? कैसी प्रथा? जमींदारी प्रथा, यानी कि जमींदारी सिस्टम को जो है यहाँ पर जो है इरेडिकेट करने के लिए सबसे पहला कदम उत्तर प्रदेश ने लिया था। जी हाँ, उत्तर प्रदेश ने लिया था और उत्तर प्रदेश पहला राज्य बना था और इसके लिए उन्होंने लाया यूपी, ध्यान रखिएगा यूपी जमींदारी, यूपी जमींदारी abolition, abolition and land reform act, and land reform act लाया कब? 1950 का। जी हाँ, इसको ध्यान रखिएगा कि यूपी जमींदारी abolition and land reform act 1950 लाया और जमींदारी प्रथा को खत्म करने वाला देश का पहला राज्य बना था। इस तरह से ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा भारतीय मंदिर परिसर अपनी चट्टानों को काट कर बनाई गई वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है और महाबलीपुरम में स्थित है? जी हाँ, महाबलीपुरम में स्थित मंदिर है तो शोर टेम्पल। जी हाँ, शोर टेम्पल इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसको थोड़ा सा जरूर ध्यान रखिएगा। तो शोर टेम्पल इसका सही उत्तर होगा, यानी कि तट मंदिर इसका सही उत्तर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए जो शोर टेम्पल है उसको नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था। जी हाँ, नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था और ये पल्लव वंश के हैं। जी हाँ, पल्लव वंश के हैं, ध्यान रखिएगा। नरसिंह वर्मन द्वितीय ने शोर टेम्पल को बनवाया था और ये महाबलीपुरम में स्थित है, जो कि एक चट्टानों को काटकर बनाया गया है। उसके देखिए बृहदेश्वर मंदिर, तो बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पर है? तो तंजावुर में है, तंजावुर में स्थित है, यानी कि तमिलनाडु में। और इसको चोल राजा ध्यान रखिएगा, बृहदेश्वर का तंजावुर में मंदिर है, उसको चोल राजा राजराज प्रथम ने बनवाया था, इसको ध्यान रखिएगा। उसके देखिए आठवीं शताब्दी में बना कैलाशनाथ मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में है, जो कि राष्ट्रकूट वंश के कृष्ण फर्स्ट राजा ने बनवाया था। जी हाँ, राष्ट्रकूट वंश के कृष्ण फर्स्ट राजा ने बनवाया था कैलाशनाथ का मंदिर, और एक एलोरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में है, जो कि आठवीं शताब्दी में बना था। उसके देखिए मीनाक्षी का मंदिर ये कहाँ पर है, तो मदुरई में है। जी हाँ, मदुरई तमिलनाडु में स्थित है। तो तीन मंदिर यहाँ मंदिर आपको तमिलनाडु में है, एक जो है महाराष्ट्र में है। तो लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर है सी, शोर टेम्पल। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह दर जिस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों से धन उधार लेता है, ये शॉर्ट टाइम जो है लोन होता है इस तरह से, तो क्या आरबीआई, देखिए आरबीआई लेता है कॉमर्शियल बैंक से, कॉमर्शियल बैंक से लोन लेता है, यानी कि इस तरह से ध्यान रखिएगा। तो ये रिवर्स रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट। और जो है जब जो है यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि कॉमर्शियल बैंक लेती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से लोन, तो है रेपो रेट। इस तरह से ध्यान रखिएगा, तो ये रिवर्स रेपो रेट होगा, तो ध्यान रखिएगा करेक्ट उत्तर इसका बी होगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि सितंबर 2024 में भारतीय मुक्केबाज दीपाली थापा, तो भारतीय मुक्केबाज हैं, क्वेश्चन ये भी पूछा जाएगा कि दीपाली थापा जो किस खेल से संबंधित है, तो भारतीय मुक्केबाज हैं। इन्होंने एशियाई युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्कूली छात्रा का चैंपियन बन गई है। तो ये कहाँ जो है आयोजन इसका हुआ था, तो ये यूएई में हुआ था, इसको ध्यान रखिएगा, संयुक्त अरब अमीरात में इसका आयोजन किया गया था। तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही हो जाएगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा संगीत वाद्य यंत्र प्रसिद्ध संगीतकार अमजद अली खान द्वारा बजाया जाता है। यहाँ अमजद अली खान के द्वारा जो है बजाया जाने वाला जो इंस्ट्रूमेंट है वो है सरोद। तो सरोद वादक जो है अमजद अली खान है, तो करेक्ट उत्तर इसका ये सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुचिपुड़ी निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। तो इसको तो मैंने कई बार पढ़ाया है कि भारत के कुल मिलाकर आठ जो है शास्त्रीय जो है नृत्य हैं, जिसमें कि कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश से संबंधित है। तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही हो जाएगा, तो आंध्र प्रदेश से है। उसके देखिए कथक नॉर्थ इंडिया जो है उत्तर प्रदेश से, इसको रख सकते हैं याद। कथकली और मोहिनीअट्टम केरल से हो गया, भरतनाट्यम तमिलनाडु से हो गया, उड़ीसी मणिपुरी तो नाम से ही है सतरिया असम से है। तो इस तरह से आठ जो है भारत के यहाँ पर क्लासिकल डांस है, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि किस देश की संपत्ति और आय की असमानता दिखाने के लिए निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग किया जाता है। यानी कि किसी देश की अगर संपत्ति और आय की असमानता, that is, that is a Inequality of wealth and income of the country को अगर यहाँ पर शो करना है तो किस टेक्निक का यूज किया जाता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है लॉरेंज कर्व का। तो लॉरेंज वक्र इसका सही उत्तर होगा। तो देखिए कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि यहाँ पर इनकम और इनइक्वल वेल्थ का, इनकम और वेल्थ का अगर इनइक्वलिटी दिखाना है तो लॉरेंज कर्व इसका जो है सही उत्तर होगा। करेक्ट उत्तर इसका सी सही होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फरवरी 2024 में भारत सरकार ने, भारत सरकार ने ध्यान रखिएगा ग्यारह सौ उनासी पॉइंट सात दो करोड़ रुपए आवंटित करते हुए अपनी महिला सुरक्षा योजना को कब तक बढ़ा दिया है? तो 2025, ध्यान रखिएगा 2025-26 तक इसको बढ़ा दिया है। तो ध्यान रखिएगा, तो किस लिए? तो वीमेन सेफ्टी स्कीम को जो है एक्सटेंड कर दिया है 2025-26 तक फरवरी 2024 में, और इसके लिए जो है ग्यारह सौ उन्नासी पॉइंट सात दो करोड़ यानी करीब 1180 करोड़ बोल सकते हैं, इसको ध्यान रखिएगा 2025-26 तक इसको बढ़ा दिया है। तो करेक्ट उत्तर इसका सी सही होगा। तो दोस्तों इस तरह से कुल मिलाकर 25 क्वेश्चन पूछे गए थे, सभी को हमने डिस्कस कर लिया है। तो आई होप आपको ये वीडियो बिल्कुल पसंद आया होगा। तो देखिए लाइक इसको जरूर करिएगा और देखिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।